हेलो दोस्तों, नाश्ते में इडली किसे नहीं पसंद होती, और जब वो हो मोतियों जैसे सफ़ेद और साथ में उसमें मोतियाँ हो डली हुई। जी हाँ, बिल्कुल नहीं समझे क्या? अगर आप भी जानना चाहते हैं कि इसमें मैंने मोतियाँ कहाँ यूज़ की है तो आपको मेरी वीडियो को देखना होगा बिल्कुल पूरा, और तब आप मेरी सीक्रेट को जान पाएंगे कि मेरी इडली इतनी सफ़ेद और इतनी fluffy होती कैसे। तो चलिए बिना आपका वक्त बर्बाद किए फटाफट से वीडियो शुरू करती हूँ। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे एक लाइक दबाना बिल्कुल न भूलें और मेरे चैनल को कर ले subscribe. Welcome to Manisha's food and travel studio. मेरी आज की स्पेशल मोतियों वाली इडली बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए उसमें जो सबसे पहला है वो है उड़द की दाल। जी हाँ, आपको तो पता ही है इडली डोसा में उड़द की दाल लगती है, वो मैंने लिया है एक कप। लेकिन इसमें से ध्यान रखें ये जो गोटा उड़द का दाल आता है ना, धुली उड़द की दाल, वो लेना है। अगर आपको स्प्लिट मिल जाए तो वो भी आप ले सकते हैं। और साथ में हमें चाहिए इडली राइस। इसे बिहार और यूपी में इसे उसना राइस भी कहते हैं, इसे पाराबॉइल्ड राइस हम इंग्लिश में कहते हैं। वही राइस हमें चाहिए, ये मोटा राइस होता है, तो वो हमें लेना है तीन कप। ये रेशियो बिल्कुल याद रखिए, वन इस टू थ्री का रेशियो है। ये देखिए बिल्कुल वन इस टू थ्री का रेशियो है। और वो मैंने इस तरफ देखिए पानी में भिगो दिया है ऑलरेडी। मैंने इसे अभी तुरंत ही इसे अच्छी तरह से धोकर भिगो दिया है, लेकिन बस दो तीन बार धोना है, बहुत ज़्यादा रगड़ कर बिल्कुल साफ पानी आने तक नहीं धोना है, हल्का सा ऐसे छोड़ देना है, तभी फर्मेंटेशन अच्छी होगी। और ये है हमारी मोतियाँ, बिल्कुल सही पहचाना है आपने। ये है हमारा बड़े दाने का sabudana. Sabudana दो तरह के होते हैं, एक छोटा दाना होता है और एक बड़ा दाना होता है। तो ये बड़े दाने वाला हमें sabudana चाहिए। वो कितना चाहिए देखिए, वो हमें चाहिए आधी कटोरी, यानी आधी कप, यानी जितना मैंने दाल लिया उसका आधा। तो इसे भी देखिए मैं अलग बोल में भिगा दूंगी। चावल दाल तो मैंने ऑलरेडी भिगा रखे हैं और इसको भी मैं अभी भिगा दूंगी। इसे भी देखिए पानी मैंने डाल दिया है और इसे भी भिगो दिया है। और इन दोनों चीज़ों को हमें पाँच से छः घंटे तक भिगोना है। और ये देखिए साथ में है छोटी सी चम्मच हमारी मेथी की, यानी आधी चाय की चम्मच से भी कम, यानी वन बाय फोर्थ टी स्पून मेथी। ज़्यादा डालेंगे तो कड़वा हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखना है। और उसे हमने चावल दाल का जो भगोना था उसी में डाल दिया है। और इसे हम पाँच से छः घंटे तक एक साथ में ही फूलने के लिए छोड़ देंगे, यानी भिगोने के लिए छोड़ देंगे। और इसे कर दें साइड में ढक कर रख दें बिल्कुल पाँच छः घंटे के बाद। ये देखिए ये पाँच छः घंटे के बाद हमने ढक्कन हटाया है। अच्छी तरह से हमारे चावल दाल और ये जो sabudana है वो हमारे फूल चुके हैं। ये देखिए बिल्कुल, देखिए दाल का दाना बिल्कुल बड़ा बड़ा सा हो गया। और इस तरफ देखिए sabudana भी हमारा अच्छी तरह से पाँच छः घंटे में बिल्कुल अच्छी तरह से सोख हो गए हैं। ये देखिए अब इसके बाद इन दोनों चीज़ों को, जैसा कि आपको पता है, बैटर बनाने के लिए हमें पीसना है, लेकिन कैसा पीसना है वो मैं बिल्कुल आपको सामने पीस कर दिखाऊंगी, क्योंकि कई बार हमें शिकायत मिलती है कि इडली तो हम बनाते हैं लेकिन फूलती नहीं है। उसका रीज़न यही है कि हम छोटी-छोटी बातों को नज़रअंदाज करते हैं। तो ये देखिए, वही पानी मैं डाल रही हूँ जिसमें मैंने दाल भिगोए थे, दाल और चावल मैंने भिगोया था। कई लोग अलग भी इसे सोक करते हैं, लेकिन मैं साथ में ही सोक करती हूँ और आपको बना कर दिखाऊंगी इडलियाँ कितनी सॉफ्ट बनती हैं। तो ये देखिए, हमारी जो, हमारा जो दाल चावल है वो पीसकर आ गया है। ये लीजिए, और कैसा पिसा है उस बात का भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि मैं आज सारे ट्रिक्स बताने वाली हूँ। तो ये हमने पीसना है दरदरा। तो देखिए हाथों में इस तरह से दाने आ रहे हैं, चावल के दाने, दाल का तो दाना नहीं आता लेकिन चावल के दाने आ रहे हैं। और मैंने जिस प्रोपोर्शन में भिगोया था वो हमारा एक ही बार में पिस गया है। आप इसे चाहे तो दो तीन बैचेस में पीस सकती हैं। और उसके बाद देखिए ये है sabudana जो पाँच छः घंटे में फूल कर बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसे भी हमने उसी जो जार है ना उसी में डाल दिया और इसमें भी पीसने के लिए उसी पानी का इस्तेमाल करेंगे जिसमें हमने भिगोया था। ये बहुत ही ज़्यादा बारीक चीज़ें हैं जो हमें जानना चाहिए, तभी इडली इतनी सॉफ्ट इतनी वाइट बनती है हमारी। तो ये लीजिए, ये sabudana भी हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से पीसकर तैयार हो गया है। यानी इसे पीसने में पाँच मिनट का आपको वक्त लगेगा, क्योंकि इसे हमें बहुत स्मूथ पीसना है, बहुत ही ज़्यादा। मैं हाथों में लेकर दिखाती हूँ, इस तरह से देखिए बिल्कुल दाने नहीं आ रहे हैं, तब तक आपको इसे पीसना है। और इस जो sabudana का जो बैटर है इसे भी हम उसी दाल चावल के बैटर में मिला देंगे। तो ये मैंने इसे मिला दिया है और मिलाते ही आप रंग देखेंगे कितना सफ़ेद हो गया। उसके बाद हमें डालना है नमक। नमक हल्का ही रखें, इडली डोसे में नमक बहुत ही ज़्यादा हल्का होता है, तेज़ नमक अच्छा नहीं होता। और अब एक और ट्रिक, ये मिलाना जो होगा अब हाथों से होगा। हाथों को अच्छी तरह से साफ़ कर लें और उसके बाद इसे अच्छी तरह से हाथों से फेंटें और इस काम में लगभग पाँच से सात मिनट का आपका समय जाएगा। लेकिन ये भी एक ऐसी चीज़ है जिसे हम अक्सर नज़रअंदाज करते हैं और हमारी इडली नहीं फूलती है। और ये देखिए कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए, बिल्कुल रनी। ये मैं आपको हाथ में लेकर दिखा रही हूँ, इसी तरह का कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। तो हमारे देखिए दाल और चावल जो है अच्छी तरह से फिट गए हैं, मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है और इसे अब ढककर रख दूंगी किसी गर्म जगह पर दस से बारह घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए। और ये लीजिए दस से बारह घंटे के बाद, यानी रात भर भी आप रख सकते हैं या दिन भर। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से फूल गए हैं और ये जो जगह मैंने छोड़ी थी देखिए कितना कम हो गया है, ये नोटिस करने वाली बात है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ ये जालीदार बैटर सचमुच बहुत अच्छा बना। ये देखिए इस तरह से जालीदार बैटर अगर आपके बने हैं तब आप समझिए कि आपकी इडली उस दिन बहुत अच्छी फूलने वाली है। और अगर इससे आप डोसा बना लेते हैं तो भी बहुत अच्छा होगा, लेकिन आज मैं इडली पर ही फोकस कर रही हूँ। ये देखिए बहुत अच्छी, बहुत ज़्यादा देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से फर्मेंट हुई है, बहुत बहुत अच्छी, क्योंकि इडली के लिए जो मेन चीज़ है वो ये बैटर ही है। तो बैटर जितना अच्छा होगा हमारा, इडली उतनी ही अच्छी बनेगी। तो चलिए अब बनाते हैं इडली। और इडली बनाने के लिए ये जो इडली स्टैंड है, आपका किसी भी तरह का इडली स्टैंड हो सकता है। मेरे पास ये कुकर में डालने वाला है, उसे मैंने अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है। उसके बाद ये जो हमारा अच्छी तरह से फर्मेंट बैटर है, इसे हमें इसमें डाल देना है। तो ये देखिए थोड़ा-थोड़ा लैडल से लेकर आप इसमें डालती जाएं, बहुत ज़्यादा इसे नहीं भरना है क्योंकि इसे अभी ऊपर भी आना है, यानी ये इडली हमारी फूलेगी भी, तो उस हिसाब से हमें भरना है। तो मैंने देखिए सारे स्टैंड सजा लिए हैं, उसके ऊपर रख दे रही हूँ। ये हमारे स्टैंड, इडली के स्टैंड तैयार हो गए हैं। ये बहुत काम के इडली स्टैंड है, कई लोग तो इसमें केक भी बनाते हैं, मैंने भी बनाया है। ये लीजिए, और पानी जब खौलने लगे, बॉयल होने लगे, तब मैं इसे कुकर में डाल दिया और ढक्कन लगा दिया और बिल्कुल टाइम देखकर 15 मिनट इसे मीडियम फ्लेम पर पकने देना है। तो ये लीजिए हमारा टाइम हो गया है 15 मिनट, और ये देखिए इडलियाँ हमारी तैयार हैं, बिल्कुल गर्मा गर्म। ये देखिए, आहा हा। तो चलिए अब इसे निकालें बाहर। बहुत अच्छी इडली सचमुच, मतलब स्टैंड में देखने से इतनी अच्छी लग रही है। तो ये लीजिए, ये मैं इसे निकाल रही हूँ बाहर। मैंने इसे बाहर निकाल दिया है और बिल्कुल गर्मा गर्म इडली पर ही आप देखिए ये जादू, ये बिल्कुल आधे ग्लास आप पानी डाल दें, बिल्कुल आपकी इडली ख़राब नहीं होगी, निश्चिंत रहिए। ये भी वो छोटी चीज़ है जिससे कि इडलियाँ फ्लफ़ी होती है। और इसे बस पाँच मिनट का स्टैंडिंग टाइम दें और स्टैंडिंग टाइम ख़त्म होने के बाद यानी दो से तीन या चार मिनट के बाद हम इसे स्टैंड से बाहर निकाल रहे हैं। किसी चम्मच या छुरी की मदद से आप निकाल लें और अगर ये ठंडे हो जाएंगे तो हाथ से भी आप इसे निकाल सकते हैं। ये देखिए इडलियाँ कितनी फूली हैं, आपको टेक्सचर से ही पता चल रहा होगा, बिल्कुल हिल रही हैं इस तरह से। तो ये देखिए, वाह वाह वाह, प्यारी प्यारी इडलियाँ और कितनी सफ़ेद। ये उन मोतियों का कमाल है। मैंने कहा था ना मेरी इडलियाँ आज मोतियों वाली है, तो बिल्कुल मैंने अपना वादा पूरा किया। मैं आपको दिखा रही हूँ आज मोतियों वाली इडली। जी हाँ, मोतियों से सफ़ेद, बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद इडली। तो ये लीजिए, ये इडलियाँ हमारी बनकर हो गई हैं तैयार। तो इसे आप देखिए कितनी सॉफ्ट हुई है, मैं दिखाती हूँ। ये लीजिए, ये देखिए कितनी सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा, मतलब मुंह में जाते ही ना बिल्कुल घुल जाएगी। तो ये देखिए इडलियाँ ऐसे ही होनी चाहिए। अब मैं तोड़ कर दिखा दूँ। ये लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ज़्यादा।
तो मेरे घर में ना ये फूली फूली इडलियाँ इतनी पसंद है कि कई बार तो मार्केट की इडली भी हमें पसंद नहीं आती। और साथ में मैं सर्व कर रही हूँ ये है टमाटो रसम, जिसमें थोड़ा सा सांभर मैंने डाला हुआ है और चटनी भी है। और इसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी बता कर रखी हूँ, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। तो अब आपको ये मेरी रेसिपी कैसे लगी मुझे बताइए कमेंट करके, और आप भी अपने फैमिली और दोस्तों के साथ बनाइए, एंजॉय कीजिए। मैं आपको मिलती हूँ अपने किसी अगले इंटरेस्टिंग से वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.